C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय।
पाठ आठ, संख्याओं के साथ खेल।
पृष्ठ चौरासी।
सिमरन डिब्बे में संतरे रख रही है। प्रत्येक डिब्बे में दस संतरे आ सकते हैं। उसे कितने डिब्बों की आवश्यकता होगी?
यहाँ पर कुछ संतरों के चित्र बने हुए हैं।
उसने संतरों को डिब्बों में रखा।
यहाँ पर दो डिब्बों के चित्र बने हुए हैं जिसमें सिमरन ने संतरों को रख दिया है। अब भी तीन संतरे शेष रह गए हैं।
क्या अब आप बता सकते हैं कि कितने संतरे हैं? आइए जानें।
सबसे पहले दो संतरे के डिब्बे और एक संतरा अतिरिक्त दिख रहा है और एक संतरा अतिरिक्त बनाया गया है। तो कुल हुए 21 संतरे।
दूसरे चित्र में दो संतरों से भरे डिब्बे दिख रहे हैं और दो संतरे शेष भी बताए गए हैं, यानी इनकी कुल गिनती हुई बीस जमा दो, बाईस।
तीसरे चित्र में दो संतरों के डिब्बे हैं जिनमें 10-10 संतरे हैं और इनके साथ तीन संतरे शेष हैं तो 20 जमा तीन हुए तेईस। यहाँ पर मध्य सूची में डिब्बे लिखे हुए हैं, आपको डिब्बों में गिनती लिखनी है और कुल कितने संतरे हैं ये बताना है। पृष्ठ पिचासी। इस चित्र में 10-10 संतरों के दो डिब्बे हैं और शेष तीन संतरे हैं। मध्य सूची में खाली डिब्बे बने हुए हैं जिनमें संख्या लिखने के लिए रिक्त स्थान है। आपको बताना है कि 10 जमा 10 जमा 3 कितने हुए।
अगले चित्र में संतरों से भरे हुए दो डिब्बे हैं, जिनमें दस-दस संतरे हैं। इसके बावजूद चार संतरे शेष रह गए हैं। मध्य सूची में गिनती करके लिखिए कि कुल कितने संतरे हैं। दाईं सूची में लिखा हुआ है चौबीस, यानी हमारे पास कुल चौबीस संतरे हैं।
अगले चित्र में 10-10 संतरों के दो डिब्बे हैं, साथ ही शेष हैं पाँच संतरे। मध्य सूची में 10-10 के दो डिब्बे हैं जिनमें रिक्त स्थान है और एक और डिब्बा है जिनमें पाँच स्थान भरे हुए हैं। अब आपको इनमें संख्या लिखनी है। दाईं ओर की सूची में लिखा हुआ है 25।
अगले चित्र में दस-दस संतरों से भरे हुए दो डिब्बे हैं और साथ ही छह संतरे अलग से नजर आ रहे हैं। आपको गिनती करनी है और मध्य सूची में कुल संतरों की संख्या लिखनी है।
दाईं ओर लिखा हुआ है छब्बीस।
अगले चित्र में दस दस संतरों वाले दो डिब्बे बने हैं और शेष सात संतरे बने हुए हैं। साथ ही मध्य सूची में दस दस रिक्त स्थान वाले दो डिब्बे बने हैं, जिनमें आपको संख्या लिखनी है। साथ साथ एक तीसरा डिब्बा भी है, जिनमें आपको सात संतरों की संख्या लिखनी है, जिनमें आपको शेष सात संतरों की संख्या लिखनी है। कुल मिला के हुए दस जमा दस जमा सात बराबर सत्ताईस। पृष्ठ छियासी।
इस चित्र में दस दस संतरों से भरे हुए दो डिब्बे दिख रहे हैं और साथ ही आठ शेष संतरे भी बताए गए हैं। मध्य सूची में गिनती करके लिखिए कि कुल कितने संतरे हुए। दाईं ओर लिखा है अट्ठाईस।
अगले चित्र में दस दस संतरों के दो डिब्बे बने हैं और शेष नौ संतरे बने हुए हैं। मध्य सूची में गिनती करके लिखिए कि कुल कितने संतरे हैं। दाईं ओर की सूची में लिखा हुआ है उनतीस। आपको इस संख्या को रिक्त स्थान में लिखना है।
अगले चित्र में दस दस संतरों से भरे हुए तीन डब्बे हैं और मध्य सूची में उनकी गिनती करके आपको ये तीनों डिब्बे भरने हैं। दाईं ओर लिखा है तीस, यानी हमारे पास कुल तीस संतरे हैं।
21 से 30 तक लिखिए। यहाँ पर अलग-अलग रिक्त स्थान हैं जिनमें आपको 21 से 30 तक की संख्या को लिखना है। पृष्ठ सत्तासी।
आइए फूलों और नीम की दातुनों को गिनें।
यहाँ पर दो चित्र दिए गए हैं। पहले चित्र में एक सज्जन फूलों की माला बना रहे हैं और दूसरे चित्र में एक महिला नीम की दातुनों को बेच रही हैं और दूसरे चित्र में एक महिला नीम की दातुनों को बेच रही हैं। जो सज्जन फूल माला के साथ बनाए गए हैं, उनकी हर एक फूल माला में दस फूल हैं।
इकतीस से पचास तक की संख्याएँ। इस चित्र में तीन फूलों की मालाएँ हैं जो कि दस-दस फूलों से बनाई गई हैं। इसके अलावा एक फूल और बनाया गया है, यानी इन सब फूलों की गिनती हुई इकतीस।
अगले चित्र में तीन फूल मालाएँ हैं। इन फूल मालाओं में हर एक माला में दस फूल हैं और अतिरिक्त दो फूल हैं, तो कुल फूल हुए बत्तीस।
अगले चित्र में दस-दस फूलों की तीन मालाएँ हैं और इनके अलावा तीन फूल अलग से दिख रहे हैं। आपको इन फूलों को गिनकर इनकी कुल संख्या रिक्त स्थान में भरनी है, जो है तैंतीस।
अगले चित्र में दस दस फूलों की तीन मालाएँ हैं और साथ ही चार फूल अतिरिक्त हैं। आपको इनकी संख्या को रिक्त स्थान में लिखना है। यहाँ पर लिखा हुआ है चौंतीस।
इस चित्र में दस-दस फूलों की तीन मालाओं के अलावा पाँच फूल अलग से दिख रहे हैं और दाईं ओर लिखा है पैंतीस।
अगले चित्र में दस दस फूलों की तीन मालाएँ हैं और अतिरिक्त छह फूल हैं। कुल मिला के हुए छत्तीस।
इस चित्र में दस-दस फूलों की तीन मालाएँ हैं और साथ में सात फूल अतिरिक्त हैं। आपको रिक्त स्थान में फूलों की कुल संख्या गिनकर लिखनी है, जो है सैंतीस।
अगले चित्र में दस दस फूलों की तीन मालाएँ हैं और आठ फूल अतिरिक्त हैं। आपको गिन के रिक्त स्थान में इस संख्या को लिखना है, जो कि है अड़तीस।
इस चित्र में दस-दस फूलों की तीन मालाएँ हैं और साथ में हैं नौ अतिरिक्त फूल। दाईं ओर लिखा है उनतालीस।
अगले चित्र में दस दस फूलों की चार मालाएँ हैं, जिसका अर्थ हुआ कुल फूल हुए चालीस। पृष्ठ अट्ठासी। यहाँ इस चित्र में नीम की दातुनों के समूह दिए हुए हैं। एक समूह में दस नीम की दातुन है। यहाँ चार समूहों के साथ एक अतिरिक्त दातुन है, तो कुल मिला के इकतालीस दातुन हुए।
अगले चित्र में दातूनों के चार समूह दिए गए हैं, जिसमें दस-दस दातून मौजूद हैं। इसके अलावा दो दातून अतिरिक्त हैं और साथ में रिक्त स्थान दिया है। आपको ये दातून गिनकर उनकी कुल संख्या रिक्त स्थान में भरनी है। दाईं ओर लिखा है बयालीस।
अगले चित्र में दस दस दातुनों के चार समूह हैं और तीन अतिरिक्त दातून हैं। कुल मिला के संख्या हुई तैंतालीस।
इसके अगले चित्र में दस-दस दातूनों के चार समूह मौजूद हैं। इनके अलावा चार दातून अतिरिक्त हैं। इन सभी को गिनकर इनकी कुल संख्या दाईं ओर दिए गए रिक्त स्थान में लिखिए, जो है चवालीस।
अगले चित्र में दस दस दातूनों के चार समूह हैं और पाँच दातून अतिरिक्त हैं। कुल मिला के संख्या हुई पैंतालीस।
इसके अगले चित्र में दस-दस दातूनों के चार समूहों के अलावा छह दातून अतिरिक्त हैं, तो कुल संख्या हुई छियालीस।
अगले चित्र में दस दस दातूनों के चार समूह हैं और सात दातून अतिरिक्त हैं। कुल संख्या को रिक्त स्थान में लिखिए, जो कि है सैंतालीस।
इस चित्र में दस दस दातूनों के चार समूह मौजूद हैं और इनके अलावा आठ दातूनें अतिरिक्त हैं। इन सभी को गिनकर कुल संख्या को दाईं ओर दिए गए रिक्त स्थान में भरिए, जो है अड़तालीस।
अगले चित्र में दस दस दातूनों के चार समूह हैं और नौ दातून अतिरिक्त हैं। कुल मिला के संख्या हुई उनचास।
इसके अगले चित्र में दस दस दातूनों के पाँच समूह मौजूद हैं, यानी कि कुल मिलाकर दातूनों की संख्या हुई पचास।
आओ करें। क, एक से पचास तक के कार्ड में से कोई भी एक कार्ड लीजिए। क्या आप उस कार्ड को एक क्लिप की सहायता से संख्या लड़ी में सही स्थान पर लगा सकते हैं?
ख गिनलड़ी पर लगे कार्डों पर संख्याएँ लिखिए।
यहाँ पर एक चित्र बना हुआ है जिसमें एक गिन लड़ी है। इस गिन लड़ी पर कुछ मोतियों के बाद एक संख्या कार्ड लगाया हुआ है, जो वहाँ तक की संख्या को बताता है। पहले कार्ड पर उदाहरण के लिए चार मोतियों के बाद संख्या चार लिखी हुई है। इसी तरह से आपको बाकी कार्डों पर भी संख्या को गिनकर लिखना है। पृष्ठ नवासी।
गिनिए और लिखिए। इस चित्र में दस दस फूलों के चार हार मौजूद हैं। इनके अलावा पाँच फूल और हैं। तो कुल मिलाकर कितने फूल हुए? उन्हें गिनकर दाईं ओर दिए गए रिक्त स्थान में लिखिए।
अगले चित्र में दस दातूनों वाले चार समूह हैं और सात दातून अतिरिक्त हैं। कुल मिलाकर कितने दातून हुए? ये रिक्त स्थान में संख्या लिखें।
इस चित्र में दस दस पेंसिलों के तीन समूहों के अलावा दो पेंसिलें अतिरिक्त हैं। इनकी संख्या गिनकर इन्हें दाईं ओर दिए गए रिक्त स्थान में लिखिए।
दस के फ्रेम को संख्या के अनुसार भरिए। यहाँ पर तीन संख्याएँ दी गई हैं, उनतीस, इकतालीस और तीस। इन संख्याओं के समक्ष दस दस के फ्रेम को बनाया गया है। आपको इस संख्या को फ्रेमों में लिखना है।
21 से 50 तक की संख्याओं की समझ विकसित करने के लिए गिन लड़ी का उपयोग करें। बच्चों को गिन लड़ी या संख्या लड़ी पर किसी दी गई संख्या से पीछे की संख्या तक पहुँचने के लिए उल्टी गिनती के अभ्यास के लिए प्रेरित करें। कुछ अभ्यास के बाद बच्चे गिन लड़ी के बिना भी इस प्रक्रिया को करना शुरू कर देंगे।
पृष्ठ नब्बे।
छूटी हुई संख्याएँ लिखिए।
यहाँ पर एक चित्र बना है जिसमें एक सड़क है। सड़क किनारे मील के पत्थर बने हैं। मील के पत्थरों पर संख्याएँ लिखी हैं। आपको छूटी हुई संख्याओं को लिखना है।
परियोजना कार्य।
फराह ने कहा कि उसने अपनी दिया सलाई या माचिस की डिब्बी में पचास से भी अधिक वस्तुएँ रखी हैं। उसके मित्रों को हैरानी हुई कि वे वस्तुएँ क्या हो सकती हैं। जैसे ही फराह ने डिब्बी खोली, वे चौंक गए। आप कुछ वस्तुएँ इकट्ठी कीजिए एवं पता लगाइए कि दिया सलाई यानी माचिस की एक खाली डिब्बे में कितनी वस्तुएँ आ सकती हैं।
यहाँ पर एक चित्र दिया हुआ है, जिसमें दिया सलाई या माचिस की खाली डिब्बी बताई गई है और साथ ही साथ बहुत छोटी-छोटी कुछ वस्तुओं के चित्र भी बनाए गए हैं। पृष्ठ इक्यानवे।
इक्यावन से एक सौ तक की संख्याएँ। अंकिता अपने घर को शीशे चिपका कर सजा रही है। पता लगाइए कि उसने डिज़ाइन में कुल कितने शीशे लगाए हैं। रिक्त स्थान भरिए।
यहाँ पर एक चित्र दिया हुआ है, जिसमें एक छोटी बच्ची अंकिता अपने घर को शीशे चिपकाकर सजा रही है। आपको ये बताना है कि इस सजावट में उसने कुल कितने शीशे लगाए हैं।
इक्यावन से साठ तक संख्याएँ गिनिए और लिखिए। इस पहले चित्र में दस दस दातूनों के पाँच समूह हैं और इनके अलावा एक दातून अतिरिक्त है। दाईं ओर लिखा है इक्यावन, यानी कि ये सारी दातूनें कुल मिलाकर इक्यावन हैं।
अगले चित्र में पाँच समूह हैं, जिनमें दस दस दातून हैं और साथ ही दो दातून अतिरिक्त हैं। तो कुल मिला के दातून हुए बावन।
इस अगले चित्र में दस दस दातूनों के पाँच समूह हैं और तीन दातूनें अतिरिक्त हैं। साथ में एक रिक्त स्थान दिया है, जहाँ पर आपको दातूनों की कुल संख्या लिखनी है, जो है तिरपन।
अगले चित्र में दस दस दातूनों के पाँच समूह हैं और चार दातून अतिरिक्त हैं। आपको रिक्त स्थान में इनकी कुल संख्या लिखनी है, जो कि है चौवन।
इस अगले चित्र में दस दस दातूनों के पाँच समूह हैं और पाँच दातूनें अतिरिक्त हैं। दाईं ओर दिए गए रिक्त स्थान में आपको सारी दातूनों की कुल संख्या लिखनी है, जो है पचपन।
अगले चित्र में दस दस दातूनों के पाँच समूह हैं और छह दातून अतिरिक्त हैं। आपको रिक्त स्थान में लिखना है कि कुल संख्या कितनी हुई, जो कि है छप्पन।
इस चित्र में दस दस दातूनों के पाँच समूह मौजूद हैं और साथ में सात दातूनें और भी हैं। ये सारी दातूनें मिलाकर कितनी हुई? उनकी कुल संख्या आपको रिक्त स्थान में लिखनी है, जो है सत्तावन।
अगले चित्र में दस दस दातूनों के पाँच समूह दिए गए हैं और आठ दातून अतिरिक्त दी गई हैं। आपको इनकी कुल संख्या को रिक्त स्थान में लिखना है, जो कि शब्दों में लिखी हुई है, अट्ठावन।
इस चित्र में दस दस दातूनों के पाँच समूह मौजूद हैं और साथ ही नौ दातूनें अतिरिक्त भी हैं। दाईं ओर लिखा है उनसठ, यानी कि कुल दातूनों की संख्या हुई उनसठ।
अगले चित्र में दस दस दातूनों के छह समूह मौजूद हैं। इसका मतलब कुल दातून कितने हुए? साठ। पृष्ठ बयानबे।
इकसठ से अस्सी तक संख्याएँ गिनिए और लिखिए।
पहले चित्र में दस दस दातूनों के छह समूह हैं और एक अतिरिक्त दातून है तो कुल मिला के संख्या हुई इकसठ।
दूसरे चित्र में दस दस दातूनों के छह समूह मौजूद हैं और दो दातूनें अतिरिक्त हैं। कुल संख्या हुई बासठ।
अगले चित्र में दस दस दातूनों के छह समूह हैं और तीन दातून अतिरिक्त हैं। कुल दातून कितने हुए ये रिक्त स्थान में लिखिए, जो कि है तिरसठ।
इस चित्र में दस दस दातूनों के छह समूह हैं और चार दातूनें अतिरिक्त हैं। कुल मिलाकर कितने दातून हुए रिक्त स्थान में लिखिए, जो कि है साठ जमा चार बराबर चौसठ।
अगले चित्र में दस दस दातूनों के छह समूह हैं और पाँच दातून अतिरिक्त हैं। रिक्त स्थान में लिखिए कि कुल संख्या कितनी हुई, जो कि होगी पैंसठ।
इस अगले चित्र में दस दस दातूनों के छह समूह हैं और छह दातूनें अतिरिक्त हैं। रिक्त स्थान में भरिए दातूनों की कुल संख्या। हम्म, वो होगी छियासठ।
अगले चित्र में दस दस दातूनों के छह समूह हैं और सात दातून अतिरिक्त हैं, तो कुल मिला के संख्या कितनी हुई ये रिक्त स्थान में लिखिए, जो कि होगी सड़सठ।
इस चित्र में दस दस दातूनों के छह समूह के अलावा आठ दातूनें अतिरिक्त हैं। कुल मिलाकर कितने दातूनें हैं वो रिक्त स्थान में भरिए, वो होंगी अड़सठ।
अगले चित्र में दस दस दातून वाले छह समूह हैं और साथ ही साथ नौ दातून अतिरिक्त हैं। कुल दातून कितने हुए ये रिक्त स्थान में लिखिए, जो होंगे उनहत्तर।
इस चित्र में दस दस दातूनों के सात समूह मौजूद हैं। तो कुल मिलाकर दातूनें हुई सत्तर।
अगले चित्र में दस दस दातून के सात समूह हैं और एक दातून अतिरिक्त है तो कुल हुए इकहत्तर।
अगले चित्र में दस दस दातूनों के सात समूह मौजूद हैं और साथ ही दो दातूनें अतिरिक्त हैं। तो दातूनों की कुल संख्या कितनी हुई? बहत्तर।
अगले चित्र में दस दस दातून के सात समूह हैं और तीन दातून अतिरिक्त हैं तो कुल मिला के कितने दातून हुए? ये रिक्त स्थान में लिखिए, जो संख्या होगी तिहत्तर।
अगले चित्र में दस दस दातूनों के सात समूह के अलावा चार दातून अतिरिक्त हैं। तो कुल मिलाकर दातून कितने हुए? सत्तर जमा चार, चौहत्तर।
अगले चित्र में दस दस दातून के सात समूह हैं और पाँच दातून अतिरिक्त हैं तो कुल संख्या हुई पिछहत्तर।
इस अगले चित्र में दस दस दातूनों के सात समूह के अलावा छह दातून अतिरिक्त दिख रही हैं और साथ में रिक्त स्थान दिया हुआ है। तो कुल संख्या कितनी हुई? ये गिनकर रिक्त स्थान भरिए, वो होगी छिहत्तर।
अगले चित्र में दस दस दातून के सात समूह हैं और सात दातून अतिरिक्त हैं तो कुल संख्या कितनी हुई? ये लिखिए रिक्त स्थान में, जो कि होगा सतहत्तर।
अगले चित्र में दस दस दातूनों के सात समूह के अलावा आठ दातूनें अतिरिक्त हैं। इन सभी को गिनने पर कुल दातूनों की संख्या कितनी होगी? अठहत्तर।
अगले चित्र में दस दस दातून के सात समूह हैं और नौ दातून अतिरिक्त हैं तो कुल संख्या कितनी हुई? ये रिक्त स्थान में भरिए, जो होगी उन्यासी।
अगले चित्र में दस दस दातूनों के आठ समूह मौजूद हैं, तो दातूनों की कुल संख्या कितनी हुई? अस्सी।
पृष्ठ तिरानवे। इक्यासी से सौ तक संख्याएँ गिनिए और लिखिए।
इस चित्र में दस दस दातूनों के आठ समूह मौजूद हैं और साथ में एक और दातून भी दिख रहा है, यानी दातूनों की कुल संख्या हुई अस्सी जमा एक, इक्यासी।
अगले चित्र में दस दस दातून के आठ समूह हैं और साथ ही दो दातून अतिरिक्त हैं तो कुल संख्या कितनी हुई? ये लिखिए रिक्त स्थान में, जो होगी अस्सी जमा दो बयासी।
इस अगले चित्र में दस दस दातूनों के आठ समूहों के अलावा तीन दातून अतिरिक्त हैं, तो इनकी कुल संख्या कितनी हुई?
अस्सी जमा तीन यानी तिरासी।
अगले चित्र में दस दस दातून वाले आठ समूह हैं और चार दातून अतिरिक्त हैं। तो कुल दातून कितने हुए? ये रिक्त स्थान में लिखें, जो होगा चौरासी।
इस अगले चित्र में दस दस दातूनों के आठ समूहों के अलावा पाँच दातून अतिरिक्त दिख रहे हैं। तो इनकी कुल संख्या कितनी हुई? दाएँ में दिए गए रिक्त स्थान में भरिए, जो होगा पिचासी।
अगले चित्र में दस दस दातून के आठ समूह के अतिरिक्त छह दातून भी हैं। इनकी कुल संख्या हुई छियासी।
इस अगले चित्र में दस दस दातूनों के आठ समूहों के अलावा सात दातून अतिरिक्त हैं। ये सारे मिलाकर कितने दातून हुए? गिनकर दाएँ में दिए गए रिक्त स्थान में भरिए, जो होंगे सतासी।
अगले चित्र में दस दस के दातून के आठ समूह हैं और आठ दातून अतिरिक्त हैं। कुल मिला के कितनी संख्या होगी? ये दाएँ में दिए हुए रिक्त स्थान में लिखिए और ये संख्या होगी अट्ठासी।
इस अगले चित्र में दस दस के दातूनों के आठ समूहों के अलावा नौ दातून अतिरिक्त हैं, तो कुल मिलाकर दातूनों की संख्या हुई नवासी।
अगले चित्र में दस दस के दातून के नौ समूह हैं तो कुल संख्या हुई नब्बे।
इस अगले चित्र में दस दस के दातूनों के नौ समूहों के अलावा एक दातून अतिरिक्त है, तो कुल दातूनें कितनी हुई? नब्बे जमा एक यानी इक्यानवे।
अगले चित्र में दस दस के दातून के नौ समूह के अतिरिक्त दो दातून और हैं तो कुल संख्या कितनी हुई? ये रिक्त स्थान में लिखें, जो होगी बानवे।
इस अगले चित्र में दस दस के दातूनों के नौ समूहों के अलावा तीन दातूनें और हैं, तो इनकी कुल संख्या कितनी होगी? गिनकर दाईं ओर दिए गए रिक्त स्थान में लिखिए, ये होगी तिरानवे।
अगले चित्र में दस दस दातून के नौ समूह हैं और इनके अलावा चार दातून अतिरिक्त हैं तो कुल मिला के संख्या कितनी हुई? ये रिक्त स्थान में लिखिए, जो होगी चौरानवे।
इस अगले चित्र में दस दस के दातूनों के नौ समूह हैं और साथ ही हैं पाँच और अतिरिक्त दातूनें। कुल मिलाकर कितनी दातूनें बनी हुई हैं यहाँ? पिचानवे।
अगले चित्र में दस दस दातून के नौ समूह हैं और साथ ही छह दातून अतिरिक्त हैं। कुल मिला के कितनी हुई? ये संख्या आप दाईं ओर दिए हुए रिक्त स्थान में लिखें, जो होगी छियानवे।
इस अगले चित्र में दस दस के दातूनों के नौ समूहों के अलावा सात दातूनें अतिरिक्त हैं और इनकी कुल संख्या हुई नब्बे जमा सात यानी सत्तानवे।
अगले चित्र में दस दस के दातून के नौ समूह हैं और इसके अतिरिक्त आठ दातून और हैं, तो कुल संख्या कितनी हुई? ये रिक्त स्थान में लिखें, जो होगी अट्ठानवे।
इस अगले चित्र में दस दस के दातूनों के नौ समूहों के अलावा नौ दातूनें अतिरिक्त नजर आ रही हैं। ये कुल मिलाकर कितनी दातूनें हैं? गिनकर दाईं ओर दिए गए रिक्त स्थान में लिखिए। ये होनी चाहिए नब्बे जमा नौ यानी निन्यानवे।
अगले चित्र में दस दस दातूनों के दस समूह हैं, तो इसका कुल कितना हुआ? ये हुआ सौ। पृष्ठ चौरानवे।
आओ करें। एक कोने से दूसरे कोने तक एक गिन लड़ी लटकाइए। कोई भी एक संख्या कार्ड एक से एक सौ लीजिए। उस संख्या कार्ड को चिमटे की सहायता से सही स्थान पर लटकाइए। अपने मित्रों के साथ अन्य संख्या कार्डों को भी गिन लड़ी पर लगाइए।
यहाँ पर एक चित्र बना हुआ है जहाँ पर एक गिन लड़ी है जो दो अलग-अलग टहनियों से टंगी हुई है। दो बच्चे हैं जो उद्यान में खेल रहे हैं और गिन लड़ी पर लगे हुए मोतियों को गिन भी रहे हैं। ये संख्या के अनुसार गिन लड़ी पर संख्या कार्ड भी लगा रहे हैं। एक संख्या कार्ड जो लगाया गया है वो है चौबीस।
संख्याओं को जोड़ने के लिए गिन लड़ी का उपयोग करें। बच्चों से किन्हीं दो संख्याओं के बीच आने वाली संख्याओं के विषय में पूछें।
पृष्ठ पिचानवे। गिनिए और संख्या बताइए। यहाँ पर एक चित्र में दस दस दातून वाली चार समूह हैं और इसके अतिरिक्त सात दातून और भी हैं। कुल संख्या कितनी हुई? दाईं ओर दिए हुए रिक्त स्थान में लिखें।
अगले चित्र में कुछ फ्रेम्स दिए गए हैं। आपको इन सभी फ्रेम्स को गिनकर इनकी कुल संख्या दाईं ओर दिए गए रिक्त स्थान में भरनी है।
अगले चित्र में विभिन्न रंगों के चौकोर आकार के छोटे-छोटे डिब्बे टावर के आकार में दिए गए हैं। इनमें जो टावर हैं वो छह हैं और इसके अतिरिक्त छह रंगीन डिब्बे अलग से बनाए गए हैं। आपको ये गिनकर बताना है कि इनकी कुल संख्या कितनी है।
खाली स्थान भरकर अपनी फिसल पट्टी और सीढ़ी बनाइए।
यहाँ पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें सांप सीढ़ी का खेल बताया गया है। आपको खाली स्थान भरकर अपनी फिसल पट्टी और सीढ़ी बनानी है।
ये खेल बाहर खेला जा सकता है। इसे चौक से खाने बनाकर इसमें टहनियों, खुली तीलियों की सीढ़ी एवं रस्सी को फिसल पट्टी की तरह उपयोग किया जा सकता है। बच्चे कुछ कार्य संबंधी कार्ड ले सकते हैं और उन्हें चौकोर खानों पर रख सकते हैं। निर्देशों को बदला भी जा सकता है, जैसे अपने दाएँ ओर एक संख्या छोड़कर कूदो या ऐसी संख्या पर कूदो जहाँ अंकों की अदला-बदली हुई हो।
पृष्ठ छियानवे, चित्र देखिए। यहाँ पर एक चित्रकला बनाई गई है। इसमें एक गाँव का दृश्य दिखाया गया है। आओ बातचीत करें। क, चित्र में क्या हो रहा है?
ख, दिए गए चित्र में आप क्या-क्या वस्तुएँ देख रहे हैं?
ग, चित्र में कितने घर हैं?
घ, चित्र में कितने लोग हैं?
अंग, अनुमान लगाइए कि पेड़ की पत्ती बनाने के लिए कितनी रेखाएँ खींची गई हैं।
च, क्या आप इस प्रकार की चित्रकारी का नाम जानते हैं?
छह, वर्ली चित्रकारी भारत में किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है? पृष्ठ सत्तानवे।
अपनी एक वर्ली चित्रकला बनाइए।
इस पृष्ठ पर एक रिक्त स्थान दिया गया है। ये रिक्त स्थान चौकोर आकार में है। आपको इसमें एक वर्ली चित्रकला बनानी है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय। वाचन स्वर वैभव श्रीवास्तव और ममता मलकानी। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो। ध्वन्यांकन विकास सांगवान। निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.